The Ranveer show clips में आपका स्वागत है। यूट्यूब का एक इकलौता चैनल जहां आपको हर चीज के बारे में नॉलेज मिलेगी। 2024 की असलियत भी टफ ही है कि we are heading towards climate change. जो आपने पॉडकास्ट के स्टार्ट में कहा मुंबई के बारे में कि मोस्टली 20-30 सालों में मुंबई शायद डूबने वाली है पानी के नीचे। मैं ये मानता हूँ कि हमारी सिटी इतनी ज़्यादा पॉपुलस हो चुकी है, इतने ज़्यादा लोग आ चुके हैं, इतने ज़्यादा लोग आ रहे हैं कि it won't be able to hold so many people. और एक और सच्चाई है, थोड़ी हिस्टोरिकल सच्चाई है कि जैसे जब हम दिल्ली जाते हैं तो हम न्यू दिल्ली जाते हैं, एनसीआर जाते हैं। एक दूसरी जगह है ओल्ड दिल्ली जहाँ चांदनी चौक है। एक ज़माने में ओल्ड दिल्ली भी दिल्ली ही थी। Old Delhi was that times New Delhi, पर ओल्ड दिल्ली बन गई, फिर लोग वहाँ से मूव आउट करने लगे। हर शहर की एक लाइफ होती है, लाइफ स्पैन होता है।
लाइफ है, लाइफ होती है।
आई फील कि मुंबई का लाइफ स्पैन अब 20-30 साल में ख़त्म हो जाएगा, ऐसा मैं मानता हूँ। I don't see anything changing क्योंकि uh, ठीक है मेट्रो बना रहे हैं, सबवे बना रहे हैं, कोस्टल रोड बना रहे हैं, पर एनवायरनमेंट बहुत हार्म हो रही है। I don't know कि अगर जो लोग डिसीजंस बनाते हैं रोड्स को लेके, सबवेज, मेट्रो को लेके, उनकी इंटेंशंस अच्छी है कि the city should become more liveable etcetera, पर एनवायरनमेंट बहुत हार्म हो रही है।
हमारे हाथ थोड़े बंधे हुए भी हैं। We are a middle income country, हमें ज़्यादा क्रिएटिविटी लगेगी क्योंकि एक तरफ हम अगर इकोनॉमिक्स की बात कर रहे हैं और फिर हेल्थ ख़राब कर दें uh, इसी पॉपुलेशन की, आप वही सोचो ना, बीस साल बाद में जो गवर्नमेंट आएगी उन्हें तो हेल्थ केयर पे कितना पैसा खर्चा करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म,
पॉलिटिक्स कभी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकती क्योंकि पॉलिटिक्स को तो अभी गवर्नमेंट में रहना है। कोई भी पार्टी हो, कोई भी पार्टी का लीडर हो, उन्हें तो अभी सोचना है ना कि मुझे अभी वोट किस चीज़ से मिलेगा। कोई बीस साल का आगे नहीं सोच रहा।
हम्म।
आ, ये तो आपके मेरे जैसे लोगों को करना होगा कि यार अभी से सोचो। एंड एंड पब्लिक अवेयरनेस अगर आएगी तो ईजिली हम उसी गवर्नमेंट के लिए वोट करेंगे, उन्हीं गवर्नमेंट वो चेंजेस लाएंगी। किसी भी पार्टी में और लोग, मतलब पब्लिक अगर चाहती है तो वो होगा, पब्लिक को वो चाहना होगा। We have to ask those questions to our leaders कि तुम क्या कर रहे हो इस चीज़ के बारे में, आपने क्या किया। मुझे मुझे काफ़ी मीडिया एजेंसीज ने पूछा कि अभी ये uh, सूर्योदय योजना गवर्नमेंट ने निकाली है, प्रधानमंत्री ने निकाली है, अच्छी है बुरी है।
एक मिनट, थोड़ा कॉन्टेक्स्ट भी दे देते हैं।
हाँ सॉरी, हाँ सॉरी, हाँ जी,
आप 10 साल से इसी डोमेन में काम कर रहे हो, सोलर एनर्जी के डोमेन में काम कर रहे हो 2014 से।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
I don't think कि इस देश में आपसे ज़्यादा कोई सोलर एनर्जी के बारे में जानता है,
नहीं, काफ़ी सारे लोग, काफ़ी सारे लोग हैं, बट हाँ, आई, आई, मैं, मैं टॉप वन परसेंट में तो पक्के से आऊँगा।
क्योंकि जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, आप लोगों को ना ही सब्जेक्ट एक्सपर्ट बनना होता है, आपको उस डोमेन का एक कमर्शियल एक्सपर्ट भी बनना होता है। And for that you have to understand the real world problems. इसलिए चलो मान लो साइंटिस्ट होंगे जिनको सोलर एनर्जी के बारे में आपसे थोड़ा ज़्यादा पता है टेक्निकली स्पीकिंग, बट एक प्रैक्टिकल नजरिए से आपसे ज़्यादा कोई नहीं जानता। In fact I feel the government should be consulting you.
Good part is they actually consulted us and ये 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 मैंने पहली बार एक्सपीरियंस किया देश में बड़े डिसीजंस कैसे लिए जा रहे हैं and a lot of credit to to the bureaucrats और पॉलिटिशियंस टू एक्चुअली एंगेज कि उन्होंने पूछा कि रही ये हम जो आइडियाज़ ला रहे हैं ये प्रैक्टिकल है कि नहीं है।
Okay.
अभी हमने काफ़ी सारे स्टेट इलेक्शन हुए, हमने देखा कि फ्री बिजली फ्री बिजली के नाम पे वो गवर्नमेंट्स आई, जीती इस कैंपेन पे। अब इसका डाउन साइड ये, लाइक इसका इसका बुरा आउटकम ये है कि वो स्टेट के पास में जो उनके बिजली विभाग है, ये फ्री की बिजली दे रहे हो और आपके पास में रिसोर्सेज नहीं है, तो कहीं ना कहीं तो आप बैंकरप्ट होगे ना।
हम्म।
और आपने फ्री बिजली करके वोट तो ले लिए, सरकार में तो आ गए, बट पाँच साल आप सड़कें नहीं बना पाओगे, खाना नहीं दे पाओगे, सिक्योरिटी नहीं दे पाओगे। तो ये ये एक बहुत ही विशियस साइकिल है। जैसे फार्म लोन्स माफ़ कर दो, अब मैं एक्चुअली वो बहुत फील करता हूँ कि नहीं है पैसा फार्मर के पास में, बट फार्म लोन भी एक सही सोल्यूशन नहीं है। मैं एक्सपर्ट नहीं उससे, बट दोनों के ना प्रोज एंड कॉन्स बहुत हैं। यहीं पे जो जीनियस है, जो जो जनरेशनल लीडर आते हैं, जो इन दोनों प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं, कि एक सोशियोलॉजिकल प्रॉब्लम है फार्मर्स की लाइफ और एक फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, क्या देश का उतना पैसा नहीं है, स्टेट का पैसा नहीं है। और बहुत सारी पार्टीज फ्री बिजली फ्री बिजली के नाम पे तीन साल पाँच साल सरकार में आओ, बाद में छोड़ो ना यार, क्या फ़र्क पड़ता है। यहाँ पे एक बार अगर सोलर पैनल्स लग गए घर पे, एक बार का पैसा है ना, उसको कैपेक्स बोलते हैं, एक बार की तो इन्वेस्टमेंट है, बट ये पच्चीस साल तीस साल चलेगी। सो पाँच छः सात साल में जब आपकी इन्वेस्टमेंट रिटर्न हो गई, उसके आगे तो अगले बीस साल आपको फ्री बिजली है। वहाँ पे अगर कहीं से हमारा देश, हमारी गवर्नमेंट वो पैसा अगर इन्वेस्टमेंट के लिए अगर ला सकती है, उसके आगे तो मतलब मतलब क्लीन एनवायरनमेंट भी है। अभी जस्ट दो साल पहले हमें अगर जबलपुर जैसे शहर में अगर किसी घर को सोलर जाना है, ठीक है, इंजीनियरिंग वाला जो काम है वो तो हम आठ घंटे में कर देते हैं, बट सरकार से एक परमिशन भी लगती थी। जैसे आप गाड़ी खरीदते हो तो एक रजिस्ट्रेशन लगता है, वैसा आपको सरकार से, बिजली विभाग से रजिस्ट्रेशन के लिए हमें चालीस डॉक्यूमेंट साइन कराने पड़ते थे कस्टमर से। वही चालीस डॉक्यूमेंट आप बिजली विभाग में ले जाओ, आप बिजली विभाग आपके एरिया का, फिर वो हेड ऑफिस पे ले जाओ, ऐसे ना बहुत चक्कर काटने पड़ते थे। अब वही सोलर जो हम दो लाख में लगा सकते थे, हमें दो लाख पच्चीस हज़ार में लगाना पड़ता था, क्योंकि ये खर्चा भी हो रहा है, टाइम भी जा रहा है, कस्टमर भी बोल रहा है कि यार मैं मुझे चालीस दिन, पचास दिन, तीस तीन महीने क्यों रुकना पड़ रहा है सोलर जाने के लिए, तो लोग सोलर नहीं जा रहे थे। अब हमने उन गवर्नमेंट्स का अपने काम किया, ये जो भी गवर्नमेंट के जो भी ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, लकीली ये भी अच्छे कॉलेजेस से आते हैं, आ, अगर कोई अच्छा एंटरप्रेन्योर उनके पास में पहुंच जाए कि सर आप इसको डिजिटल बना सकते हो, आप वन क्लिक से प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, ये डॉक्यूमेंट साइन कराने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको आधार पे किसी का सिग्नेचर क्यों चाहिए? आधार डिजिटल रिकॉर्ड है। अरे हाँ यार, हम तो दस साल से डॉक्यूमेंट मांग रहे थे तो वो चलता चला गया, मैं इसको बदलवा देता हूँ। ये चेंजेस कराए। आज उसी जबलपुर में कस्टमर को, मिडिल क्लास को अगर सोलर जाना है, वो एक क्लिक पे जा सकते हैं। अब ये वो गवर्नमेंट भले बिजनेस में ना घुसे सोलर लगाने के, उन्होंने पॉलिसी स्मूथ कर दी। आई थिंक ये चीज़ हमेशा बोलते हैं कि बिजनेस का रेवोल्यूशन हो या टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन हो, वो सबसे पहले रेगुलेशन से एनेबल होता है। आ, तो वो चीज़ें हो रही हैं। आ, तो अपने आप में मोमेंटम बहुत आ, बढ़ जाएगा। हमें दिख रहा है, मतलब पिछले दस दिन में एंड एंड ये मुझे लगता है कि बहुत अच्छा किया आ, सरकार ने ना कुछ शहर पकड़ लिए और उनको बोला कि यार यहाँ पे पच्चीस हज़ार घर सोलर जाएंगे। अब थोड़ी हलचल हुई हमारे आ, जो भी है सोलर की कंपनीज हैं, कॉम्पिटिटर्स हैं उनमें। अब मुझे लगा था कि नहीं होने वाला है, कोई चांस ही नहीं। जिस जिस शहर में पचास पाँच सौ घर नहीं हुए हैं पिछले दो साल में, वो पच्चीस हज़ार घर तीन महीने में कैसे लगाएंगे?
हम्म।
तो एक ये भी होता है पॉलिटिक्स का कि तो कुछ भी बोलते रहते हैं। बट जब मैं थोड़ा सा और डीप में गया ना, जब मैंने उनसे बात की जो डिसीजन मेकर्स है, बोले यार हमें भी पता है पच्चीस हज़ार नहीं होने वाले हैं, पब्लिक अवेयरनेस तो क्रिएट करें।
हम्म।
हर महीने अगर पचास घर ही जा रहे हैं, उसकी जगह अगर तीन सौ गए तो, और ये पचास से तीन सौ जाने में क्या दिक्कतें आ रही है और तीन सौ से तीन हज़ार जाने में क्या दिक्कत आ रही है, हमें पता तो चले, तब जाके हम पॉलिसी बदलेंगे।
हम्म।
पॉलिसी स्लो बदलती है, बट जब बदलती है ना तो हमेशा के लिए बदलती है। मैं एक और स्टेटिस्टिक देता हूँ आपको मेरी इंडस्ट्री का, मैं क्योंकि मेरे को ये सब्जेक्ट अच्छे से पता है। जितने भी घर सोलर जाते हैं, लगभग डेढ़ से दो लाख घर आ, साल के सोलर जा रहे हैं, उसमें से अस्सी प्रतिशत ना सिर्फ गुजरात में जाते थे। और ये अभी का स्टेटिस्टिक है। अगर मैं पाँच साल पहले जाऊँ तो गुजरात में बहुत कम घर जा रहे थे। और पॉलिसी, इंडस्ट्री, टेक्नोलॉजी साथ में कैसे मूव करती, ये मैं एक्सपीरियंस कर पाया। 2015 में गवर्नमेंट ने पहली बार मुहिम निकाली कि गुजरात में कि अभी घर सोलर जाएंगे। उन्होंने ना कुछ लगभग हज़ार घर के लिए स्कीम निकाली। अच्छी स्कीम थी, हज़ार घर सोलर गए, सब खुश थे। अगली बार उन्होंने बोला कि पाँच हज़ार दस हज़ार घर सोलर जाएंगे। पूरा सिस्टम चोक हो गया, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ लगती है आपको। बिजली विभाग से डॉक्यूमेंट साइन कराना है, मीटर लगवाना है, मीटर टेस्ट कराना है। आ, ये सुविधा गवर्नमेंट के पास थी नहीं, क्योंकि उनको भी एम्प्लॉय करना पड़ता। उन्होंने दो साल लिए, उन्होंने सीधा फिर डेढ़ लाख घर की मुहिम निकाली। अब मैं इंडस्ट्री में था, बट मैं ये आ, हंस रहा था कि कुछ भी बोल रहे हैं पॉलिटिशियन आके, तो कुछ भी मतलब कि डेढ़, जहाँ पे पाँच हज़ार घर सोलर नहीं जा रहे वहाँ पे तुम डेढ़ लाख घर सोलर जाने की बात कर रहे हो। मैं हंसता रहा, मैं गया नहीं गुजरात। एक साल बाद में वो डेढ़ लाख घर लग गए। पता है क्या हुआ? गवर्नमेंट को दिक्कतें दिखी, उन्होंने बोला चलो ये इसको डिजिटल कर देंगे, हमें चार सवाल नहीं पूछेंगे। उन्होंने अपनी कैपेबिलिटी बिल्ड कर दी, उन्होंने फ्रिक्शन हटा दिया।
हम्म।
और ये सिर्फ मैं मैं सिर्फ सोलर के बारे में बोल रहा हूँ, बट ये मेरे को बाकी, मुझे बाकी चीज़ों में भी दिख रहा है ये। उन्होंने जैसे फ्रिक्शन हटा दिया ना, इंडिया में इतनी आबादी है और इतने हम जुगाड़ू एंटरप्राइजिंग कम्युनिटी हैं as a as a country कि बिजनेस खड़ा हो जाता है अगर डिमांड है।
तो बिजनेस खड़ा हो जाएगा। आपको उस फ्रिक्शन हटाना था।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।